Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो बहुत इंक्रिस्टिंग एक वीडियो है, बढ़ा इंक्रिस्टिंग टॉपिक में टैच करने लगाँ. जो टॉपिक में आज आप लोगों साथ डिसक्स हरों, उसका नाम है पेशेंट मैनेजमेंट मॉडल. यह पेशेंट मैनेचमेंट मॉडल spoken from Physical Therapists. तो पेशेंट मैनेट मॉडल का बिसक्रिदी मतलब कि हम उसके टैटल से ही इसको समझने ही कोशिश करते हैं. एक पेशेंट आपके पास प्रेज़ियोत का प्रिजिकल थेरैप़िल तेपाइट में. तो आपने इसको कैसे मैनेज करना ठीक है? मैनेज करके मदलबत है आपने इसके A to A के Z तक सारा उसका ट्रीटमेंट प्लैन फॉलो करना है सबसे पहले इसकी इस्ट्री लेनी है उसको असेस करना उसके बाद सारी चीज़ों को समझ के असेस करके आपने इसका डाइनोसिस निकाना है फिर उसको प्यान आफ करे निकाना है फिर इसके उपरे इंटर्वेंसिन अप्लाई करना है तो जो पेशिट मैनेजमेंट मॉडल है ना वो five pillars पर स्टेंड करता है five pillars में आपने सामें लेते हैं सबस्द पहले होता है हमने उसी क्या करनी होती है examination पेशेमिनेशन हमारे पास प्रेजैंट हुआ हमने पहले से क्वेस्टिन करना है हमाजी आप मेरे पास किस मसले से हैं तो वो आपको बताए का जी मेरे साथ यह मसला है पर आपने उसको सारह examiner करें सबसे पहला पॉइंट हमारे पास कौन सा होते है इंजामिनेशन का इसमें भी इडिफिरेंट हमारे पास steps है को बताता हूं examination के पास हमारे पास आता है evaluation evaluation करते हैं तो इसको उसको हमने evaluate करना तो जमा करके एक conclusion की तो जाने तो जब उन कर्कूलिय की तरफ जा रहे होता है तो हम ने इसका क्या बना रहे होते हैं डाइग्नोसिस डाइग्नोसिस का क्या मतलब है कि पेशेंट ने ज़ो आप उपको पर कहाली बताई लिया और आपने उसको सेस के अपनी जोड़ी अकल इस्तमाल किया है तो आपने इस डाइग्नोसिस बनाने है कि उसके साथ मसला है क्या डाइग्नोसिस जब आपने बना लिया तो फिर उसको आपने क्या बताना है उसका प्रोग्नोसिस और प्लाइन आफ के प्लाइन आफ क्या मतलब है कि उसको आपने कैसे लेके चलने उसके साथ किया आपने इसके मेनेजमेंट्स जो स्ट्रेजी इसमें क्या कर चीजें आपने इंक्लूड करनी है वो उसके पैरमिटर जो होते हैं साथ हो उसके सब हैडिन आप प्लाइन आफ केर की प्लाइन आफ केर के बाद जो आफरी चीज हमारे पास आती हो है इंटर्वेंशन इंटर्वेंशन में क्या मतलब है कि आपने ऐसी कौन सी फिजिकल तरपी टेक्नीक सप्लाइ करनी है उसके उपर जो आपने पूरा उसको सेस कर लिया जो उसका प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाए इंटर्वेंशन अप्लाइ करने के बाद फिर आपने जो आपने चीज उसकी चेक करनी है ना उसके है आउप कब सारे स्टेप्स स्पेशल मेनिकमेंट मौदल के फालो करके एंड में आपने चेक करना है कि जो आप आपका मचीव करना चाह रहे थे कि पेशिंट की यह स्टेप्स प्रॉब्लम ठीक हो जाए और ठीक हुई भी है कि नहीं इस सारे स्टेप्स हमने फॉलो करने फिजीकल थेरपिस्ट ने जब उसके पास एक पेशिंट प्रिजेंट करेंगा अब मैं आपको अराम अराम से सारे स्टेप्स हैं इस सारे पॉइंट्स हैं नहीं बता दूगा है और फदर क्या चीज़ें एड करनी होती है कि हमारा यह पर्टिकुलर पॉइंट है वो हमारा कमक्यूट हो जाए लोगा जो फ्रस्ट था उचेप था इग्जामिनेशन चाहिए इग्जामिनेशन में हमारे पास थ्री में कीप फॉंट्स हैं या चैप फॉंट्स हैं जो हमने लाजमी फिल अप करना है जबसे पहले क्या है टस्टेंड मायइस अब कि इसकी से क्या मरबता है इसकी सिघ्या में मुरा देकर सबसे हैं आजियाक के साथ क्या मसला ہیں वह आ demonsed ऑग्धुन बसे है है आपने सारे को से ने सेस्क्राइब करने का इंक अपस्टार्ट होई कैसे स्टार्ट हुई क्या इसके अग्रिविटिंग फेक्टर्स हैं किस टाइम दूरेशन के उसकी सवेरीटी इनिटेबिंटी इंटेंस के अपने सब परसें इस्ट्री अप डाट सबस्ट्रिक आपको कैरे बाट में तो इन को चेकरने का आपको क्या फायदा हुर। इनका बैप्पेन से क्या लिंक हो सकता है। is for example पेशन्ट को थाफ्रिश्परेट्री मसला उसको थाइस ताभ्र जी तेर्जी हैक्टिक कि विल्ट स Kazakh मर अवा साथ पर शेल देन tro somehow को ने से सानस में मसला है कौन सा कंपरवक्रइड में सुने अलाइट अमैं सिस्टम रिबीू नहीं किया है कोई respiratory complication या respiratory pathology के साथ है हमने इस और नहीं लिटा नहीं है कूंकि उससे चाहुआ हुआ जो हमने mobilizing force ले रबता लिटा है इसका सारा effect पढ़ गए उसके respiratory system तो इस तरह हमने सारे systems उसके check करना है अब भीशन कहते हैं जी मुझे लो बैक पेन है ठीक है आप पिर उसको मोबलाइज करते हैं लेकिन आपने जो था उसका यूराइनी सिस्टम उसको नहीं एवालुएट कि आपने से ये किड्नी से रिलेटेट प्रक्वेस्टेज ने पूछे जी बढ़ने यूरीनेशन है किड जो था स्टेप सिस्टम रिव्यू वाला यह मिस्कर दिया तो ऐसा फिजिकल थेरप्रिस्ट हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि हमने जिस जितने भी पेशेंट की सिस्टम्स हैं बेशक करकर उनका डिरेक्ट लिंग नहीं है उस स्पैसिक प्रॉब्लम के साथ इसके साथ उ मेर्स का क्या मतलब आए कि हमने इनिशल एग्जामेशन के टाइम पर हमें एक पिक्चर बना शुरूरी के साथ यह मसला हो सकता लेकिन हम शौर नहीं है अब उस वह शौर्टी को कंफर्मिटी में हमने चेंज करने के लिए टेस्ट एंड मेर्स इसके पिर अप्लाई करने है अगर वो हमारे पास शौर्डर पेंड के साथ है तो हो कहते है जी बस मेरे कंफे मेरे ता हम उसके उपर शौर्डर में क्या अप्लाई कर सकते हैं हम स्पेशल टेस्ट अप्लाई कर सकते हैं स्पेशल टेस्ट में हमारे पास बहुत रेंज आफ आप्शन होती है हम उसका कैप्सुलर पर्टरन्स चेक कर सकते हैं, हम इंसके बिल्टी के टेस्ट कर सकते हैं, हम कैप्सूल के टेस्ट कर सकते हैं, हम टेंडिनाइटर्स के टेस्ट कर सकते हैं, टेंडिनोपैथी के चेक कर सकते हैं, जो रोटेटर का मसल हैं, हमकर टेस्ट कर सकते हैं, तो इस जो है ना scope of vision examination में वो broad करता है वो हमें बिताते हैं कि अगर सिर्फ ये shoulder है तो सिर्फ shoulder में किसी एक component में problem है तो हमने इस तब कैसे पहुंचना है हम different test and mayors apply करेंगे तब हम उसके पार उस point तब कहुंच सकते हैं तो जो initial हमारे पास examination है करेंगे पेशन हमार साथ present हुआ तो हमने उसकी examination में यह सारे points follow करने ताके पर हम next step जो उसका evaluation है उसका move कर सके okay patient management model के पर हम second step कराते हैं वो था evaluation evaluation में हमने क्या करना होता है जितनी भी हमें पिसरी findings होती है ना उनका हमने collection कर लेना evaluation से the final step था examination उसमें हमें जितनी भी findings मिली ना patient की problem से related उसकी condition की severity से related जितनी भी हमने initial उसका diagnosis बनाया यहां में पता चला कि patient का problem क्या है वो हम evaluation के step में सारी findings है ना इसको record करते हैं इसको no down करते हैं और evaluation के process की उपर बेस करता है कि हमने इसका diagnosis किस तरफ जा रहे है उसका prognosis किस तरफ जा रहा है और हम पर interventions क्या करें ठीक है जो evaluation का process है ना उसमें as such हमने patient से कुछ अगर हमारे पास examination के process में कुछ मिस हो गया तो वह हम evaluation के step में add up कर देते हैं ताकि अगर हम किसी गला direction में जा रहे हैं हमसे कुई part मिस हो गया तो वह हम evaluation में assess कर लें ओके patient management model में फिर मारे पास third step आता है diagnosis का diagnosis हमारे पास किस पर based होता है जो हमारे पास पहले दो steps हमने conduct की है examination कि और उसकी evaluation किया और उसके सारी findings analyze करके हमें एक diagnosis की तरफ जा तो diagnosis के process के हम क्या प्रक्टर रॉटर्स की analyze करते हैं all findings और फिर इसके बाद फिर हम उसके plan of care की तरफ जाते हैं जो हमारे पास initial patient की assessment की during the examination और evaluation वो यह दो steps कंड़क करते होए physical therapist के mind में tentative diagnosis बन जाना चाहिए कि patient के साथ problem क्या है और वो diagnosis के process तक आने तक वो पर diagnosis confirm हो जाना चाहिए diagnosis जब confirm हो जाता है उसके बाद पर हम उसके plan of care की तरफ चाहता है अच्छा जी यह diagnosis है ना patient management होए ताज़ एक physician के diagnosis है तोड़ा सा different है जो physical therapist टैक diagnosis आना वो based होता है हमारे पास impairments तो diagnosis is based on impairments तो जो physical therapist है जब उसके पास patient present की है तो जो patient की impairments है impairments का basic मतलब का है कि वो किस problem के साथ present की है वो हम उसके basis का diagnosis बनाता है जो physicians है वो disease based diagnosis बनाता है अब इसमें अपने differentiate कैसे करना अब let's say के patient आपके पास present करता हो करता है जी मेरी right knee में बहुत जादा pain है फिजिशन ने इसका diagnosis की टाला कैसे जी right knee का osteoarthritis लेकिन वो आपके साथ present हुआ है किस से pain के साथ और उसकी altered grade यह था diagnosis physician का और उसने patient का आपके पास refer करता है अब आपको अरड़ी पता उसका osteoarthritis है लेकिन आपने अपने diagnosis क्या निकाला उसकी impairments की base पे कि उसको pain हो रहा और उसकी altered date हो गी है क्यूंकि वो weight bearing नहीं करा नहीं है अब इन दो problem की base पे आपने उसका plan of care निकाना plan of care में आप पिर क्या करेंगे pain manage करेंगे उसकी duty पर count करेंगे मसला strength करेंगे ताके उनी का use में आप तो जो पर physical therapy का diagnosis है वो किस पर based हमारे पास आगे है impairments पर वो disease पर based नहीं किया हमने जो उसके actual problem है जिससे patient जाता है हमने फौरी relief मिले हमने उन पर count किया उनको identify किया examination और evaluation में और पर हम उसके according हमने plan of care बना है तो इस तरह physical therapist जो है अपना diagnosis लेके चल सकता और patient को manage कर सकता है patient management model में जो हमारे पास फिर four step है वो है prognosis का और plan of care का जैसे मैंने आपको पिछले step में बताया है कि जो उसका diagnosis और impairment based है तो हमारे पास जो physical therapist का जो prognosis आसका क्या मतलब है कि patient को कितना time चाहिए कि वो functional level अच्छे रहा था तो इसको कितना time चाहिए कि वो वो अपने काम जो functional टार्स थे activity of daily living थे वो चीव कर सके अच्छे अच्छे प्रोग्नोसिस फिजिकल थेरपी कर किस चीज पर बेस्ट होता patient को कितना time चाहिए functional टार्स अच्छे पर या इंडिया तो इसी जिसकर हमारा diagnosis और एक नॉर्म फिजिशन से डिफरेंट है तो हमारा prognosis भी पर उसी वज़ा से डिफरेंट हो जाता है क्योंकि हमारा scope होता होता है उसकी impairments ठीक करने का अब impairments की वज़र से वह काम नहीं कर पारा रहता है वह पहुंच होता है functional tasks होता है या activity of daily living होता है अब patient को कितना time duration चाहिए इन चीज़ों को achieve करने क्या उसको हम क्रेटग्राइज करते हैं यह इसका prognosis है plan of care क्या मतलब है कि हमने अब उसके साथ हमें सारा पता चले कर उसके लिए मसले हैं इसकी impairments हम नहीं इतना time चीज़ करने का पर हमने patient को कैसे लेके चलना है तो इसमें हम क्या करते है patient की journal management है general management की step को अपने steps को अपने mind में लेके आना होता plan of care में हम सबसे पहले patient की impairments लिख देते हैं एक chart पे second हम क्या लिखते है इसके goals and outcome अब वो goals and outcomes हमने कैसे achieve करने हमने कौन सी interventions apply करने है वो हम interventions की ending की अपन लिख देते हैं plan of care में हमारे पास एक chart बन जाता है जो physical therapist के सामने आएगा किसी अगर जो एक physical therapist patient को नहीं attend किया पहले पहली गफार देखा वो patient plan of care का chart देख लेता है सबसे बदर चल जाते हैं impairments patient के साथ problem क्या है मैंने किस चीज को address करना उसके पास patient के goals and outcomes क्या है goals and outcomes में हमारे पास क्या आ जाता है कि patient का pain level कम करना है उसके functional status achieve करना है patient को educate करना है उसकी condition के बारे में वो कैसे करना है कौन से interventions apply करनी है वो भी हमारे पास उसी chart पे लिखा हुए plan of care में हमारे पास यह सारे components आते हैं interventions का, interventions में के मारे पास different steps होते है सबसे पहले coordination करो patient instruction और फिर हमार बस last step होता है procedural procedural interventions का अब जो interventions का क्या मतलब है कि हमने पिसले four steps जो किये ना अब उसका इंटर्वेंशन निकलता है interventions पे interventions अप्लाइ करने के बाद या अप्लाइ करते वक्त हमने देखना होता है कि patient recover कर रहा है जो जिन impairments के साथ हमारे पास present हुआ था वो ठीक हो भी रही हैं, correct हो भी रही हैं कि नहीं उसके according पर हम अपती interventions को change भी कर सकते हैं interventions में हमारे पास सारी कौन सी आ जाते है physical therapy technique सा जाती है अब क्यूंकि हम physical therapist हमारे पास patient आया हमने इसकी examination की evaluation की diagnosis निकाला उसका plan of care बनाया अब interventions में हमने उसके उपार physical therapeutic techniques apply करके देखना है एक patient की impairments जी या patient की problem था वो ठीक हो रहा है कि नहीं उसमें हमने coordination में क्या मतलब है जी patient के साथ भी coordinate करना है अपने बागी please के साथ भी coordinate करना है कि interventions हम apply कर रहे वो ठीक भी है कि नहीं patient को एक home plan, home exercise plan दे देना है और patient को उसकी condition के बारे में educate करना है कि वो उसको पता होना चाहिए कि कौन system precautions follow करने है और सारे steps sponsor है और procedural interventions है कि हमने interventions जो हम उसको भी application that set criteria है तो वो हमने कैसे apply करने हैं वो हम इस step में follow करता है so interventions apply करने के बाद फिर हम patient का outcome देखते हैं कि आप patient की impairments थी या जिन problem के साथ वो मार पास present का आपको short summary दे रहता हूं five steps थे patient management model है for physical therapist examination, evaluation, diagnosis, prognosis और plan of care और interventions एचा जो first two steps है ना examination और evaluation के इस इनको conduct करने के बाद ये भी हो सकता है कि patient जो है physical therapist की domain में fall ना करता हो so हम उसको क्या कर देते हैं हम उसको refer कर देते हैं किसी physician के पास हमने examination के process में अगर सिस्टम को evaluate कर हमने data कर सिसकी systemic problem of the main issuer हम उसका किसी physician या किसी consultant के अपास चैफर भी कर सकते हैं और end पर हमने जो बाकी steps ना means initial examination के बाद हम हम इन सारे steps पर उसकी the examination कर सकते हैं examination एक बार करने के बार हम रुक नहीं जाना अगर हमने कुछ step में सो गया हम इसको check करना चाते हैं कि patient की impairments ठीक हो भी रही है के नहीं हो betterment की तरफ जा भी रहा है के नहीं तो हम क्या करते हैं उसकी re-examination करते हैं इन सारे steps पर हम कर सकते हैं तो अगर physical therapist इन five steps को follow करे तो वह बहुत एक असानी से एक patient को manage कर सकता है उसके outcome assess कर सकता है उसकी impairments को edit कर सकता है और एक अच्छा physical therapist भी बन सकता है तो I hope के आज की वीडियो आपको समझ आई आपको अच्छी लगी अगर तो अच्छी लगी तो kindly thumbs up दें और subscribe करें to my youtube channel medical knowledge thank you for watching कर दो